हो जाए साउधान देश में लिया एक और बीमारी ने जनम कोविट से साथ गुना ज्यादा खतरनाग नहीं बढ़ती साउधानी तो हो सकती है पाँच करोड से ज्यादा मौद बीमारी का नाम XWHO भी हुए हैरान दुनिया में करोना वाइरस के कहर से लोग अभी उबरे भी नहीं और इस बीच एक्सपर्ट एक नहीं मामारी के दस्तक की आशंका जदा रहे हैं जो कोविट नाइंटीन से साथ गुना ज्यादा खतरनाग हो सकती है और इस वज़ा से कम से कम पाँच करोड लोगों की जान जा सकती है डबलू एचो ने इसका नाम Disease X रखा डबलू एचो ने आशंका जदाए है कि नहीं मामारी रास्ते में है और ये कोविट नाइंटीन से ज्यादा घातक हो सकती है डेली मेल के एक रिपोर्ट के नुसार एक्सपर्ट ने Disease X को लेकर चेतावनी दी बिटेन की वैक्सीन टास्क फोर्स की चीफ ने लोगों को चेतावनी दी अगर इस बीमारी ने मामारी का रूप ले लिया तो इससे कम से कम पाच करोड से जादा लोगों की जान जा सकती है इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इससे निपटना बड़ी चुनोती हो सकती है क्योंकि ये COVID-19 से ज्यादा घातक है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगली महामारी धर्ती पर मौजूद किसी वाइरस से हो सकती है साल 1918-1919 में एक महामारी आई थी जो किसी पहले से मौजूद वाइरस की वज़े से आई थी तब दुनिया में 5 करोड से जादर लोगों की जान गई थी ये किसी तरह का संकरवन भी हो सकता है आज नहीं तो कल कोई इसकी चपेट में आएगा और धीर धीर ये विमारी फैन ले लगेगी इस वज़ा से ये जरूरी है कि फैनने से पहले ही इसे धून लिया जाए जिस घातक वाइरस की बात हो रही है उसकी कोई जानकारी नहीं अभी तक ये कैसे और कफ फैलेगा इसका पता नहीं लेकिन इसे रोगने पर काम शुरू हो गया एक्सपर्ट का कहना है कि ये करोणा से होगा और फिर दुनिया को बचा पाना नामुम्किन होगा एसे में एक ऐसी वैक्सिन बनाने की तयारी है जिसे लगवा कर किसी संक्रम्रते बचा जा सके इसे एक्सपर्ट ने डिसीज एक्स का नाम दिया